आसान विधि से अपने खेतों के मिट्टी को जांच करने के लिए एग्रोनॉमिक्स कंपनी का सॉइल डॉक्टर प्लस के बारे में बताना जा रहा हूं और इसको कैसे आप इस्तेमाल करेंगे, अपने मिट्टी का पीएच, NPK इसमें कितने हैं नहीं हैं, ये सब चीज़ बताने के लिए आज मैं आपके लिए ये वीडियो बना रहा हूँ। तो इसे ध्यान से देखिए, पूरा देखिए, ताकि इसे आप अच्छी तरह से समझ सके और आप इसे इस्तेमाल कर सके। देखिए, आजकल क्या होता है कि अपनी मिट्टी को जांच कराने के लिए लैब में भेजना पड़ता है, जो कि दिन दिन लग जाते हैं। और इनसे इसका आप इस्तेमाल करिएगा तो घर में ही आप चंद मिनटों में ही आप अपनी खेत की मिट्टी के बारे में जान पाएंगे। तो इसमें आप NPK के बारे में जानेंगे कि कितनी मात्रा है, पीएच बताएगा। तो आइए देखते हैं इस डब्बे में क्या क्या है। ये एग्रोनॉमिक्स कॉर्पोरेशन का सॉइल डॉक्टर प्लस है, soil NPK and pH health indicator kit, 40 test capsule, product code इतना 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 है। इसको मैंने मंगाया है, ऑनलाइन मंगाया था। ये 697 का है और इसे हम देखते हैं किस तरह से इसका इस्तेमाल किया जाए। इसे आइए चलते देखते हैं, डब्बे खोलते डब्बा में क्या क्या है। तो इसमें ये कैप्सूल का डब्बा है और कलर कोड है। इससे पता चलता है कि कितना कितना NPK का, पीएच का मात्रा या फिर लेवल इसमें बता रहा है। इसको देखने के लिए ये कार्ड लेवल दिया हुआ है। इसके अलावा इसमें रीडिंग मैनुअल है, ड्रॉपर है, साथ में NPK का ट्यूब है, पोटेशियम फास्फोरस का ट्यूब दिया हुआ है, नाइट्रोजन का है, पोटेशियम का है और ये ग्रीन वाला पीएच के लिए दिया हुआ है। साथ ही इस डब्बे में अंदर देखते हैं इसमें और क्या क्या दिया हुआ है। साथ में ये भी सॉल्यूशन दिया हुआ था फास्फोरस की जांच के लिए। डब्बे में मुझे ये 4 कैप्सूल मिले हैं। एक पोटेशियम का कैप्सूल है, नाइट्रोजन चेक करने के लिए है, पीएच चेक करने के लिए है, फास्फोरस चेक करने के लिए। तो इसमें वही केमिकल्स होते हैं, केमिकल पाउडर होते हैं जिसको लैब में भी लोग टेस्ट करते हैं इसी से। क्योंकि लैब में तो आप जितना चीज़ का जांच के लिए, मिट्टी का जांच के लिए दीजिएगा, जितना जांच होता है सारा चीज़ देता है। लेकिन जो हम जानते हैं कि हमारे खेत में NPK का ही महत्व, जो बेसिक पहले NPK का महत्व होता है, इसलिए NPK को ही टेस्ट करके आप क्लियर कर लें। सबसे पहला होता है कि आप जो खेती कर रहे हैं उसमें पीएच कितना होना चाहिए, इसके लिए आप इससे अनुमान लगा सकते हैं। फिर आप में NPK की मात्रा कितनी होनी चाहिए, ये आप इससे चेक कर सकते हैं। और तो चलिए देखते हैं कि किस तरह से इसको चेक किया जाता है। ये खेत की मिट्टी है, जिस खेत का आपको चेक करना है उसको आप करीबन आधा घंटा पहले, ये मैंने एक ही अलग अलग खेत से लिया हुआ था, एक और मेरा प्लॉट है उसको चेक करने के लिए, इसको भी किनारे कर देते हैं। ये जिस खेत का आपको चेक करना, आप अपनी तसल्ली से चेक कर सकते हैं। चारों कोनों की मिट्टी को लेके, मृदा को लेके आप जांच कर सकते हैं, या फिर एक जगह की मृदा को लेके जांच कर सकते हैं, आपकी सहूलियत के हिसाब से कर सकते हैं। कहने का मतलब कि अगर आपको एक बार में तसल्ली नहीं होता है, या फिर आपको अंदाज़ सही नहीं मिल रहा है, या फिर एक्यूरेट रिजल्ट नहीं आ रहा है, तो आप दूसरी जगह से खेत के चारों कोनों के मिट्टी और फिर बीच का मिट्टी, मतलब 5 जगह से मिट्टी लेके आप तैयार चेक कर सकते हैं। तो मिट्टी को करना क्या है कि एक पात्र में लेना है, 2 औसत अनुपात 1 के रेशियो में 2 अनुपात मिट्टी रहेगा और 1 पानी रहेगा। क्योंकि अभी मैं इसमें लेके इस मिट्टी को घोल के इसे आधा घंटे के लिए छोड़ चुका हूँ। आप उसको आधा घंटा तक छोड़िएगा, जिससे उसका जो तत्व है वो पानी में घुल के ऊपर आ जाए और मिट्टी नीचे बैठ जाए और पानी भी साफ़ हो जाए, जिसको आप ट्यूब में आसानी से डालकर चेक कर सकते हैं। तो इसको कैसे करना होता है कि जैसे आप सबसे पहले नाइट्रोजन चेक करते हैं, तो इस नाइट्रोजन में 4 ml पानी ये डालना होता है और नाइट्रोजन का एक कैप्सूल डालेंगे और फिर इसको हिला के अच्छी तरह 20 मिनट के लिए छोड़ेंगे। उसके बाद इसमें अपने आप एक कलर निकल कर आएगा, जिसको हमको इस डब्बे में दिए हुए कलर से मैच कराना है। और इसके अनुसार से आधार पर आपको पता चलेगा कि आपकी मात्रा खेत में कितनी है, कितना देना है, कितना मिलाना है, NPK N मिलाना है, P मिलाना है, K मिलाना है, वो पता चलेगा। तो मैं एक को दिखाता हूँ और सारा का सेम ही प्रोसीजर है, और इसीलिए मैं एक को आपके सामने दिखा रहा हूँ, फिर बाकी को मैं रेडी करके रखता हूँ। इसको इस तरह से खोल लेंगे। मैंने ये NPK का नाइट्रोजन का एक कैप्सूल निकाल रहा हूँ, पैकेट खोला हूँ, निकाल रहा हूँ। और इसमें एक कैप्सूल है, बहुत सावधानी से इसको ट्यूब में डालना है। तो इस तरह से मैं कैप्सूल को बहुत सावधानी से इसमें डालता हूँ। देखिए इसमें केमिकल है, इसको अच्छी तरह से इसमें डालना है। फिर इसमें 4 ml आपको ये लिक्विड जो खेत का मिट्टी का पानी से बना है, फिर इसे अच्छी तरह से टाइट कर लेंगे और इसको हिला के अच्छी तरह से मिला के, देखिए मिल रहा है, इसको अच्छी तरह मिला के इसको 20 मिनट तक छोड़ना है। तो सबको इसी तरह मिला के रखना है। इसके बाद ये 20 मिनट के अच्छी तरह से मिला देना है और धीरे धीरे ये सारा मिल गया है। और 20 मिनट के बाद इसमें खुद ब खुद कलर आएगा। तो मैं बाकी को भी इसी तरह से मिला के 20 मिनट के लिए छोड़ देता हूँ। तो दोस्तों सिर्फ फास्फोरस में आपको एक अलग से लिक्विड मिला हुआ था, तो इसमें मिट्टी का एक्सट्रैक्ट जो पानी है वो डाला, फिर फास्फोरस का केमिकल डाला और इसमें ये चार चार बूंद डालना है।
तो मित्रों, हमने सारी प्रक्रिया करने के बाद ये 20 मिनट का टाइम देने के बाद देखिए सभी उसका कलर चेंज हो चुका है। और इसके बाद इसी कलर को, ये जो कलर आया है इसको इस डब्बे में जो कलर दिया हुआ है इससे मैच कराना होता है। जैसे हम ये नाइट्रोजन है तो नाइट्रोजन को हम चेक करते हैं, ये चूँकि थोड़ा दूर से हो रहा है कैमरा से इसीलिए, नहीं तो ये देखिए इस कलर से, ये सेकंड वाले कलर से मैच कर रहा है। तो इसमें देखिए यहाँ मात्रा भी दिया हुआ है 30 kg पर एकड़, मतलब यहाँ इसमें आपको मात्रा भी बताएगा कि आपको NPK अपने खेत में कितना मिलाना है, ठीक है। इसी तरह से पोटेशियम की बात करें तो पोटेशियम का कलर, ये पोटेशियम का कलर आप मैच कराएंगे तो देखिए दोनों में से ये इससे मैच कर रहा है, ये तीसरे वाले से। तो इसमें आपको दिख रहा है मात्रा 25 kg प्रति एकड़ के हिसाब से। आपको अगर एक एकड़ का खेती का आप ये सैंपल मिट्टी लेके आए हैं तो प्रति एकड़ आपको इतना मात्रा लगेगा। इसी तरह से आप पोटेशियम के देखेंगे तो पोटेशियम का तो पूरा क्लियर वाइट लग रहा है, तो देखिए क्लियर वाइट का पोटेशियम का मात्रा कितना बता रहा है, 150 kg प्रति एकड़ या उससे अधिक, 150 kg। तो ये इस तरह से हो गया। फिर pH का देखें तो pH का लेवल यहाँ है, pH का मात्रा तो ये इधर दिख रहा है, तो इसमें हम मैच करा के देखते हैं तो लगभग ये इसी के जैसा आ रहा है कि ये इसमें लाइट हो रहा है। pH soil testing का ये लेवल है, तो इसमें ये इससे मैच कर रहा है 6 में, तो 6 में मैच कर रहा है। इसमें आपका माइल्डली एसिडिक लिखा हुआ है और pH भी ख़राब नहीं, अच्छा ही है। तो इस तरह से आप अपने मिट्टी की जांच कर सकते हैं दोस्तों, घर बैठे जांच कर सकते हैं। आप लोग बताइए मुझे ये वीडियो कैसा लगा। अगर अच्छा लगा तो इसे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन प्रेस ज़रूर कीजिए, जिससे मेरा कोई नया वीडियो अगर आता है तो आप तक सबसे पहले पहुंचे, आप लोग इसका सबसे पहले फ़ायदा उठाइए। इस वीडियो के साथ मैं अपना ये आज का ये वीडियो समाप्त करता हूं। किसान भाइयों, मेरा पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आशा करता हूँ आपको इससे ज़रूर कुछ ना कुछ फ़ायदा होगा ही। तब तक के लिए किसान भाइयों को मेरा नमस्कार।